डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का EXAM-DiH में। EXAM-DiH तैयारी Exam की। देखिए, Kolhan University UG sem-2 Syllabus जो है वो पूरी तरीके से तो नहीं आया है, लेकिन कुछ कुछ Syllabus को फ़िलहाल अपलोड किया जा रहा है। उसी को मैंने जब सर्च किया तो मुझे मिला, तो मैं आपको आपके साथ उसको शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। तो जो सेमेस्टर टू के स्टूडेंट हैं जिनका फ़िलहाल अभी Form-Fillup चल रहा है, ठीक है, Form-Fillup स्टार्ट हो चुका है, आप लोग जो है स्टार्ट कर दीजिएगा। और जो जो उसका फ़ी डिटेल वगैरह है वो सब मैंने पिछले वीडियो में बता दिया है, आप उसको देख के जो है सारी चीज़ समझ सकते हैं ना। वीडियो को ध्यान से देखिए और पूरा देखिए, आपके सारे सवालों के जवाब उसी में छुपे हुए हैं, ठीक है। और आधा देख के अगर आप देखेंगे तो आपके मन में सवाल आने लाजमी है। तो देखिए यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ क्या क्या Syllabus में अपडेट आया है, ठीक है। ये अपडेट आपको जानना जरूरी है और इसको जानकर ही आपको वहाँ पे फॉर्म को फिलअप करना है। गलत सलत भर दीजिएगा, फिर आपको Exam देना पड़ेगा और फिर वो आप ही को दिक्कत करेगा, ठीक है। देखिए जो सेमेस्टर टू है ना, उसमें से आपका जो है इस टाइप से Syllabus बना हुआ है, ठीक है। और इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है सेमेस्टर टू, दिख रहा है। और यहाँ पर आपका जो है सब्जेक्ट के जो कोड नेम है वो लिखे गए हैं ए ई सी, एस ई सी और एम डी सी, यानी कि एबिलिटी इनहेंसमेंट कोर्स पहला वाला हो गया आपका, ये पेपर टू है, ठीक। पेपर वन में आप लोगों ने हिंदी दिया था, हिंदी दिया था सेमेस्टर वन में, आप लोग को याद होगा। इसमें जो लैंग्वेज एंड कम्युनिकेशन स्किल है, इंग्लिश है, वो इस बार आपको फुल्ली इंग्लिश का जो है दिया गया है। तो इंग्लिश में मैंने बहुत सारे वीडियो लेक्चर बना दिए हैं, आप चैनल पर जाकर उसको देख के पढ़ाई कीजिए अच्छे तरीके से, ठीक है। और यहाँ पर देखिए सेमेस्टर मतलब सॉरी इसका जो क्रेडिट है ना वो दूसरा जो आपको दो क्रेडिट मिलेगा इसका, ठीक है। उसके बाद आते हैं सेक टू पे। इसको लेकर बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन था बहुत सारे स्टूडेंट का, फिलहाल भी कन्फ्यूजन है, तो मैं उस कन्फ्यूजन को दूर कर देता हूँ, ठीक है। आप लोग के जितने भी कमेंट आप लोगों ने किया है इसको लेकर, आप इसको ध्यान से सुनिए। देखिए आपका जो स्किल इनहेंसमेंट कोर्स है ना, वो आपका टोटल क्रेडिट तीन क्रेडिट है, ठीक है। तीन क्रेडिट मिलेंगे तो आपको यहाँ पर देख सकते हैं, आपके पास पहले ये ऑप्शन नहीं थे, ये अपडेट आए हैं फिलहाल आपका आया है ग्यारह तारीख को, ठीक है। ग्यारह तारीख को हो गया, आज आपका बारह तारीख है, ग्यारह तारीख को अपडेट आया। तो आपको जो ये मैथमेटिकल जो है ना, ये mathematical and computational thinking and analysis, उसके बाद आपका news writing and reporting, communication skill and personal development, इन तीनों में से कोई एक आपको सेलेक्ट करना है, आपको तीनों में से कोई एक सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं, जब आप इसको देखेंगे, अगर आपको ये कन्फ्यूजन दूर करना है कि ये तीनों ही बनाना है या फिर दोनों ही लेना है या फिर हम लोग जो है किस तरीके से इसकी तैयारी करें समझ में नहीं आ रहा है, तो आपको इसको समझना पड़ेगा कि क्रेडिट सिर्फ तीन है और तीनों का Syllabus जब आप देखेंगे, हालांकि दो का Syllabus दिया है और जो मैथमेटिकल वाला है उसका Syllabus नहीं दिया है, तो दो का जो Syllabus दिया है जब आप उस Syllabus को देखेंगे तो आपको दोनों Syllabus में क्रेडिट तीन तीन करके लिखा हुआ मिलेगा। इसका मतलब ये हुआ कि आपको किसी एक को ही सेलेक्ट करना है, ठीक है, और उसका Exam आपको देने जाना है, मतलब आपको तीन क्रेडिट ही मिलेंगे, है ना। तो यहाँ पर समझिएगा कि आपको या तो मैथमेटिकल वाला चुनना है, या तो न्यूज राइटिंग वाला, या तो पर्सनालिटी डेवलपमेंट वाला, ठीक है। तो इसमें से आपको ये चीज़ तो मैं बता देता हूँ कि जो काला करके दिख रहा है ना मैथमेटिकल वाला, इसका Syllabus तो आया नहीं है अभी तक।
Syllabus आने से वो इस प्रकार से ब्लू कलर में आ जाएगा। तो दो का Syllabus आ चुका है ग्यारह तारीख को, ठीक है। तो आपको जो है इन दोनों में से किसी एक को सेलेक्ट करना है। बहुत जल्द मैं इसका जो है Syllabus का वीडियो अपलोड कर दूंगा, और इसके अलावा जो इसको किस तरीके से पढ़ना है, क्या क्या इसके टॉपिक्स हैं, उसको मैं एनालिसिस करा दूंगा, ठीक है। आपको वो Exam में हेल्प हो जाएगा, ध्यान से देखिएगा उसको, ठीक। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गया, ठीक है। इस पर कोई सवाल आपको मन में होगा तो आप उसको पूछ लीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में उसका आंसर दे दूंगा, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे एमडीसी को लेकर। एमडीसी में आपको मैं बता दूं, इससे पहले भी मैं बता चुका हूं, ठीक है, कि एमडीसी में जो है ना आपको यहाँ पर खास ध्यान रखना है कि मल्टी डिसिप्लिनरी कोर्स है, और इसको आपको ध्यान में रखना है कि opt any one from these papers other than opted in semester one and class twelve. आपको वही चुनना है जिसको आप लोगों ने ना तो क्लास ट्वेल्व में पढ़ाई की है, ना ही सेमेस्टर वन में आप लोगों ने उसको पढ़ा है, ठीक, सीधा सी बात है। तो इसमें से कोई आपको चुनना है जिसको ना तो आप लोगों ने सेमेस्टर वन में पढ़ा है, ना ही उसको आप लोगों ने क्लास ट्वेल्व में पढ़ा है। अब यहाँ पर आप चुन लीजिए, ठीक है। फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बॉटनी है, जूलॉजी है। अच्छा, बॉटनी का हाल ही में आया है, ठीक है। जूलॉजी, जियोलॉजी है, मैथमेटिक्स बहुत सारे हैं, हिंदी, इंग्लिश बहुत सारे एमडीसी में है, ठीक है। आपको यहाँ पर चुनना है और उसको तैयारी करना है। कुछ फिलोसफी वगैरह का मैंने एमडीसी का करवा दिया है, आप उसको चाहे तो देख सकते हैं, और बहुत जल्द मैं बहुत सारी चीज़ों का एमडीसी वाला जो है करवा दूंगा, आप उसको चैनल पर देख लीजिएगा, चैनल पर बने रहिएगा, ठीक है। और इसके बाद ये बहुत सारे एमडीसी दिए गए हैं ना, और इसके बाद आप देख सकते हैं माइनर का, ठीक है। तो माइनर में क्या है ना, इस बार माइनर फ्रॉम वोकेशनल स्टडीज है, तो ये डिसिप्लिन टू है, इसलिए एम एन टू ए लिखा है इसका। आप ध्यान से इसको देखेंगे तो यहाँ पर लिखा होगा एम एन टू ए, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कुछ कुछ का Syllabus दिया है, कुछ कुछ का Syllabus दिया ही नहीं है। जैसे कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, बॉटनी, जूलॉजी, ये सब का दिया है, ये ब्लू कलर में है, ठीक है। और देखिए जियोलॉजी, इसका नहीं दिया है। इसके बाद हिंदी, इंग्लिश का बहुत सारे बच्चे कमेंट्स कर सर इंग्लिश का करा दीजिए, हिंदी का, पॉलिटिकल का Syllabus दिया ही नहीं है, कहाँ से करा देंगे, ठीक है। तो इसको समझिए, तो जैसे ही Syllabus देगा मैं हम उसको करा देंगे, ठीक है। Syllabus रहेगा तब तो कराएंगे, तब तो पढ़ाएंगे ना। तो Syllabus ही नहीं दे रहा है Kolhan University, तो कैसे कराएंगे? जितना जल्दी Syllabus देगा उतना जल्दी हम उसको कवर करा देंगे, ठीक है। जहाँ तक ये कोशिश रहेगा कवर कराने का। देखिए इतना सारा का दिया हुआ है, कुड़माली हो, बांग्ला, ये सब का दिया हुआ है, ठीक है। और पॉलिटिकल science का नहीं दिया, हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स वगैरह का दे दिया, होम science का भी नहीं दिया है, होम science का भी बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आ रहे थे, उसका भी नहीं दिया हुआ है, ठीक है। तो जैसे ही मुझे लगा कि इसका जो है Syllabus आ गया है, मैं कोशिश करूँगा कि उसका जल्दी से एक लेक्चर आपको तैयार करके दे दूँ। और इसके अलावा देखिए जो मेजर सब्जेक्ट है, ठीक है, जो कि आपका सबसे मेन सब्जेक्ट है, मेजर है ना, major paper two and major paper three. तो इसमें आपको क्या करना है कि जो जो दिया हुआ है उसको ब्लू कलर में दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पर भी आप देख सकते हैं इंग्लिश का नहीं दिया, हिंदी का नहीं दिया है, ठीक है, उर्दू का नहीं दिया है। इसके अलावा बहुत सारे जो आ, क्या बोलते हैं, पॉलिटिकल science का नहीं दिया है, होम science का नहीं दिया हुआ है, मेजर का दिया ही नहीं, पता नहीं वो शायद कॉलेज में आपको स्पेशली मिला मिल मिल गया होगा, ठीक है। लेकिन कोल्हान की वेबसाइट में अभी तक आया नहीं है, ठीक है। तो जब कोल्हान की वेबसाइट में नहीं आएगा तो उसका तैयारी कैसे कराएंगे, ये भी एक मुश्किल वाला बात है, ठीक है। तो Syllabus जैसे ही मिलेगा हम उसको तैयारी करा देंगे। अब Exam का जो रूटीन है वो तो आया नहीं है, ठीक है। हालांकि अभी आपका Form-Fillup चल रहा है, फिर admit card आएगा, तो रूटीन जब आएगा तब पता चल जाएगा कि कब तक इसका Exam हो जाने वाला है। हालांकि संभावना है कि फरवरी मार्च में ही Exam होना तय है, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखिए और जो जो मिल रहा है उसका तैयारी करते जाइए, ठीक है। कॉलेज में जो पढ़ाया जा रहा है उसको पढ़िए, जो यहाँ पर हम बताने सक रहे हैं उसको पढ़ लीजिए, आपका रिजल्ट बहुत बढ़िया होगा, ठीक है। लेकिन ध्यान से पढ़िएगा और प्रॉपर जिस तरीके से बताया जा रहा है उस तरीके से उसको पढ़िएगा, मन लगा के पढ़िएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, बहुत बहुत धन्यवाद।